सब से पहले हमें विजीयो बनाटे ह forgi है लेकिन कोई बात नहीं इसका इलाज है हम बात में कर लेंगे अब वीजियो बनाते ही ले हैपन हो गया तो सबसे पहले हम वीजियो बनाएंगे उसके बाद हमें चाहिए एक लिस्टिन जो कि आप सब को पता है कि मेडिकल स्टोर से असानी से मिल जाएगी तीन इंग्रीडेंट्स हम लेंगे और तीनों हम लेंगे सॉलिड ताक कि आप लोगों के लिए ज़रूरी है चलिए जी आप इसको बनाना किस तरह से बहुत बहां से देखेगा क्योंकि इसको मिच्स करना मुश्किल है तो इसका तरीका में आप लोगों को पताऊंगी यहां मैं आपको एक एक टीसपोन से पनानी का तरीका सिखाँगी एक टीसपोन आपने लेनी है पेट्रॉलियम जेली यानिके वैसलीन आपके पास खोई सी भी हो आप इसको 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 करिए कि एतनी महँगी चीज़ें नहीं आपको बहुतानी मिल जाएगी इसके बाद मैं इसमें एक ही तीस्पून मिलाऊंगी क्लिस्ट्रिन दोने चीज़ों को अच्छी तरह से अपने मिक्स कर लेना है बस मिक्स करना भी आप लोग के लिए बहुत दुरूरिया था कि तमाम चीज़े यक्ठ्या हो जाए अब देखें वैस्ट्रिन को मैंने चीज़ी तरह से मिक्स कर लिए अब हम इसमें हाइड्रोजन परकसाइड में लाएंगे हाफ की बहुत ही ही जो है यह कम क्वांट की है और तुकि हाफ पाउं की जिल जो है वो बहुत ज्यादा हाड होती है और इतने जादा सेंस्ट्रिम नहीं होती तो इसमें जरा भी जोबनाने की दुरूद नहीं है तो कि कुछ लोगों को वैस्टिंग जाएवास उतनी करती है उनकी लंगत पूलता है ब्लैक होना शुरू हो जाती है सामली होना शुरू हो जाती है तो आप देखें कि जब आप इसको मिक्स करेंगे तो यह मिक्स नहीं हो जाएगी पाने की तरह उपर अब इसका तरीका यह है कि मैं इसको यह मिला देने के बाद छोड़ दूँगी एक गंते के लिए किसी कुश्क जगह पे तो यह आपको आदे गंटे बात दिखाएंगे अब उसके पहले आप लोगों के अप्लाई केने के दिखा पता रहेंगे थोड़ा सा इस मिक्स नहीं को लीजिए और इससे अपने हाथों पे बासों पे और पाउं पे अप्लाई केजिए मुश्क जील सर्दियों में जो आपकी होरे या रिंगल्स वगारा वो भी इससे खत्म हो जाएंगे जिल बिल्कुल आपकी फ्रेश हो जाएगी और मज़े की बात गया है कि इसमें इतनी कौएंटी में हमने जो हाइडोजन पारफसाइड मिलाया है इससे आपके हाथ और पाउं दिनों में जमक जाएगी जिसने इसको पंदरा दिन इस्तमाल कर लिया बलकि चार दिन में आपको रिजर्ट मिल जाएगा उसकी शिकायत खत्म हो जाएगी कि इसकी हाथ पाउं बहुत कुछ बेरानक और सामने हैं अच्छा जी अपने इसको आदे गंटे के लिए किसी ऐसी जगह पे छोड़ूंगी जो ठंडी नहीं हो किसी गरम जगह पे जैसे के किचन के अंदर लेकिन चूला जलाके नहीं रखते है ना वैसे रखती के हीटोंचे वहाँ पे तो ये टिगल जाएगी तो आपको दिखा सीरम ती शकल में आगे तो पर मैंने इसकी पिक्चर ले लिया ताके आप लोग को पतार सको इस तरह से आप इसको जितना भी मिक्स करेंगे ना पानी होने की बज़ा से मिक्स नहीं होगा तो बहुत सारे दोस्तों को लून लगता है वीडियो में बहुत सारे लोग ऐसे ही जिसको उच्छे से मिक्स कर लेगे पानी के तेरती रहेगी आप इसमें पानी मिलाए गुलाब का अरक मिलाएं या कोई भी यह दूर बीवन मिला ले तो वैसलें जो होगी उसको रुकर पैर जाएगी इकटी हो जाएगी घी की तरह लेकिन मिक्स नहीं होगी तो उसका सब स सेरम बन जागा जागा तो तुमां जीते यक्टा हो चुकी है अब आपने इसको किसी पाटल में इसको जार में रहफूर पर लेना है और रखना है आपने इसको नॉर्मल टेम्परेटर पे कर लेगे तो वही होगा के हैड्रोज गा अलग हो जाएगा और आपकी घास्टें आप ऐसे भी रख सकते हैं क्योंकि हाइड्रोज उसके अंदर ही होगा उसका पाइदा उसके अंदर हो जाएगा जब आप इसको अप्लाइ करेंगे बट अगर जरूरी है आप ऐसे चाहे तो निरम जगा पर रख लीजिए तो आप इसको रोजाना थोई सी कौश्टी में ज इसको निशान भी होगे तो वह भी इससे साफ हो जाएंगे इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुवारा कैसे ढूणेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे सेनल को सब्सक्राइब कर दीज इस तरह हमारे आने वाली तमान वीडियो आप तक पहुंच आज की वीडियो बनाई है